तो दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने HDFC bank account का mobile number चेंज कर सकते हो वो भी बिना branch जाए और बिना internet banking यूज किये तो अगर आपके पास अपने HDFC bank account का debit card है अर्थात ATM card है तो आप उस ATM card के माधियम से किसी भी nearest HDFC ATM पे जाके mobile number चेंज कर सकते हो और mobile number चेंज करने के लिए यानि के नया mobile number अपडेट करने के लिए आपको पुराने number की भी ज़रत नहीं होगी तो चलिए अब मैं आपको live process दिखाता हूँ ATM machine से कैसे आपको अपना mobile number चेंज करना होता है और नया mobile number अपडेट करना होता है तो अब देखते हैं ATM machine के माधियम से mobile number चेंज करने का और नया mobile number अपडेट करने का क्या है process तो सबसे पहले आपको अपना ATM card अर्थाथ HDFC bank का ATM card HDFC bank के ही ATM में insert करना है उसके बाद यहाँ पर आपके transaction को process किया जाता है इस दोरान आपको अपना ATM card remove नहीं करना है अब यहाँ पर जिस भी language में आप ATM machine को use करना चाहते हो वो language आपको select कर लेना है मैं English select कर लेता हूँ अब आपको main menu पर select करना है तो वीडियो अभी आप last तक देखते रहे ताकि आपको सारी चीजे समझ में आ जाए उसके बाद आप आसानी से ये process ATM machine में कर सकते हो उसके बाद यहाँ पर आपको more options पर select करना है अब यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ मिलता है update registered mobile number तो simply आपको इस पर select करना है अब आपको अपना वो नया mobile number इंटर करना है जो कि आप अपने bank account में update करना चाहते हूँ 10 digit का mobile number इंटर करने के बाद आपको confirm पर select करना है उसके बाद आपको same mobile number वापस से re-inter करने के लिए बोला जाएगा अर्थात आपको वापस से वो नया mobile number इंटर करना है और आपको confirm पर select कर लेना है उसके बाद आपको अपने ATM card का 4-digit ATM pin इंटर करना है उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो ATM machine से एक receipt निकल के आया है उसके बाद यहाँ पर मुझे HDFC bank का credit card लेने के लिए offer दिख रहा मैं no कर देता हूँ उसके बाद आपको अपना ATM card निकाल लेना है यहाँ आप देख सकते हो ATM machine के screen पे कुछ इस type का message दिखा हुआ है Your request has been accepted और within 2 working days मेरे bank account के साथ नया mobile number अपडेट कर दिया जाएगा तो आपको 2 दिन तक wait करना है